चलिए हम क्वेश्चन नंबर नाइन सॉल्व करते हैं, ठीक है। इसमें गिवन क्या पहले देख लो, ठीक है। इसमें गिवन क्या है, in the examination 72% of total examinee passed हो गए, यानी जितने भी कैंडिडेट थे उसमें 72% क्या हो गए, पास हुए, ठीक है। If the number of failure candidate, यानी तीन सौ बानवे व्यक्ति इसमें से क्या हो गया, फेल हो गया, तो आपको बताना है टोटल एग्जामिन कितने हैं। तो लेट करके हम पहले लेट कर लेते हैं, let the total number of examine कितने हुए, एक्स, और the total number examinee who passed 72%। अब यहाँ से थोड़ा आप चाहें तो पर 72% के बाद, ठीक है, इसको हटा दीजिए और यहाँ से लिख दीजिए ही द नंबर ऑफ, यही पूरा लिख करके the number of examine who fail लिख दीजिए। क्या लिख दिया, हु फेल, हु फेल, ये लिख दीजिए कि <clears throat> परसेंटेज ऑफ फेल कैंडिडेट। तो परसेंटेज ऑफ फेल कैंडिडेट की जगह आप ये लेंदी मेथड ना करके आप क्या करिए, hundred minus seventy two percent कर दीजिए, हंड्रेड माइनस सेवेंटी टू यानी कितना हो जाएगा, 28%, ठीक है। पहले इतना लिख देना है, इसके बाद ये काट देना है, ठीक है। यहाँ लिख देना द नंबर, द परसेंटेज, आप क्या लिखेंगे, द शॉर्ट फॉर्म में लिख दो द परसेंटेज ऑफ, ऑफ के बाद पास कैंडिडेट, पास एग्जामिन, ठीक है, पास एग्जामिन 72, और फिर लिख देना the number of fail examine कितना हो जाएगा, ये सब्ट्रैक्ट कर देना तो कितना हो जाएगा इतना, ठीक है, 28%। इसके बाद अब जब इतना आ जाएगा तो फिर आपको क्या करना है, ये 28% हमारा आया है तो अब आप लिखेंगे 28% of X is is equal to 392, ठीक है, इतना। इसके बाद इसको सॉल्व कर देना है, ठीक है। यहाँ क्या लिखेंगे, अ, एक मिनट, ठीक है, जो 28 आया था, ठीक है, 28% of X is is equal to 392। इसके बाद 28 into X upon hundred is equal to 392, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा आपका 392 और इंटू हंड्रेड और अपॉन में क्या आ जाएगा आपका 28, ठीक है। देन आपको क्या करना है, अब इसको डिवाइड करना है, ठीक है। तो इसको 28 से डिवाइड कर दीजिए, 14 आएगा, 14 के इंटू आप 100 में करेंगे तो कितना हो जाएगा 1400, और यही आपका आंसर होगा, ठीक है। अगर <clears throat> ये शॉर्ट फॉर्म आपको समझ में नहीं आता तो फिर आपको ऐसे लिखना पड़ेगा, total number of candidate X, the number of candidate 72% of X, इसी का एक्स का 72% पास हुए तो क्या कर दिए 72% परसेंटेज हटाए तो डिवाइड पे आ गया, फिर इसको काट दीजिए आप, ठीक है, ऐसे कट काट दीजिए, ठीक है। <clears throat> तो <clears throat> दो से काट दीजिए कितना है छत्तीस और नीचे आ गया पचास, फिर दो से फिर से काट दीजिए तो अठारह हुआ और नीचे क्या हो गया पच्चीस, ठीक है। तो एट्टीन का एक्स में इंटू तो एट्टीन एक्स हुआ और डिवाइड पे पच्चीस, ये क्या हुआ, पास कैंडिडेट आया। तो देखिए जब हमारे पास टोटल एक्स थे उनमें से eighteen x upon twenty five pass है तो फेल कितने होंगे, तो हम क्या कर देंगे x minus eighteen x upon twenty five कर देंगे, ठीक है। अभी देखो आगे लेंदी मेथड के लिए अगर आपको समझ में आए तो यही ये वाली कर सकते हो आप, ठीक है। अब इसमें क्या करेंगे <clears throat> तो ये कर दिए the number of examine who fail. अब फेल जो हुए तो क्या कर दिए, टोटल हमारे पास एक्स थे तो एक्स में eighteen x upon twenty five क्यों फेल, क्यों सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, क्योंकि हमारे पास पास के कैंडिडेट इतने आए थे। अब इसको तो ट्वेंटी फाइव का इंटू करेंगे एक्स से, तो twenty five x minus eighteen हुआ। इसके बाद दोनों को सब्ट्रैक्ट, डिनोमिनेटर आपको ट्वेंटी फाइव ही रहेगा। इसके बाद दोनों को सब्ट्रैक्ट के seven x upon twenty five आ गया। ये कितना हो गया, फेल के आ गए। अब फेल के कैंडिडेट आपको दिए हैं, ठीक है ना, क्वेश्चन में ही आपको फेल दिए थे, कितने कैंडिडेट फेल थे, थ्री नाइन्टी टू, और नंबर भी आपको मिल गए, थ्री नाइन्टी टू फेल भी थे और अभी टोटल नंबर भी आपको फेल के ही मिल गए, ठीक है। ये आपके पास फेल के नंबर ही मिल गए। तो अब आप क्या करेंगे, ये फेल के नंबर मिल गए ना, तो आप क्या करेंगे, इतना seven x upon twenty five is equal three ninety two. अब हमें एक्स की वैल्यू बस चाहिए तो एक्स को रोक लीजिए, इसके बाद क्रॉस मल्टीप्लाई तो ट्वेंटी फाइव का इंटू थ्री नाइन्टी टू से सेवन डिवाइड पे, अब सेवन के इसमें डिवाइड कर दीजिए तो, तो कितना आ जाएगा फिफ्टी सिक्स, और फिफ्टी सिक्स से इंटू जब किएंगे करेंगे तो इतना ही आएगा। और इस प्रकार कहा जाए <clears throat> कि टोटल नंबर ऑफ एग्जामिन कितने आ जाएंगे, total number of examine fourteen hundred, ठीक है। और इस प्रकार ये क्वेश्चन हो जाएगा सॉल्व। सो आई होप कि आपको अगर समझ में आ गया होगा तो आप कमेंट्स करिएगा। इसके।